हाई गाईज मैं विनोथ और आप देख रहे हैं टेक गुटी चैनल सो गाईज आज की इस वीडियो में आपको बताने वलाऊं कि आप रेल्मी 9i 5G में होम स्क्री मोड सेटिंग कैसे करेंगे होम स्क्री मोड सेटिंग करने के लिए आपको सबसे पहले सेटिंग में जाना है सो गाई सेटिंग पर क्लिक करते हैं सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा से नीचे आना है यहां पे आपको home screen lock screen and always on display पे click करना है यहां पे आपको first option मिल जाएगा home screen mode का तो friends यह हमारा home screen mode setting आपको उस पे click करना है यहां पे friends आपको नीचे 3 option मिल जाएगे तो friends मैं first option पे click करता हूँ first option पे click करने से पहले अगर आप कोई video अच्छा लगे तो वीडियो को like and share कीजिगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिगा तो friends मैं first option पे click करता हूँ इस पे click करने के बाद यहां पे आपको apply वाले option पे click करना है इस पे click करने के बाद यहां पे आपको switch all option पे click करते ही आपकी phone में standard mode apply हो गया है यहां पे friends आप देख रहे हैं यहां मेरी सारी apps मेरी home screen पे आ गई है मुझे sweep up करने की जरूत नहीं है अब बात करते हैं second option की second option पे रहे हमारे drawer mode का इस पे click करता हूँ इस पे click करने के बाद यहां पे आपको apply पे click करने है इस पे click करते ही आपके phone में drawer mode apply हो चुगा है अब आपको sweep up करना पड़े का तब friends आपके app इस तरीके से open होके आईगी so friends यह तो हमारे second option अब बात करते हैं third option की third option दे रहे हमारे simple mode का so friends में simple mode पे click करता हूँ इस पे click करने के बाद यहां पे आपको apply वाल option पे click करना है इस पे click करने के बाद आपको switch वाल option पे click करते ही आपके phone में simple mode apply हो गया है और यहां पे friends आप देखने हैं यहां पे आपको app की size भी काफी बड़े दिखाई दे रहे हैं so guys इस तरीके से आप home screen mode setting कर सकते हैं और guys आप कोई video interesting लगा तो video को like and share कीजिगा और guys ऐसी interesting videos देखने के लिए हमारे channel को जरू subscribe कीजिगा तब तक के लिए bye bye tata thank you